हेलो, नमस्कार, जय हिंद। स्वागत है आप सबको aim with rv परिवार में। कैसे हो दोस्तों? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छी तैयारी चल रही होगी। आज इस वीडियो में भूगोल का एक महत्वपूर्ण टॉपिक भूकंप, भूकंप से बनने वाले सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का पहला क्वेश्चन है, भूकंप के अध्ययन को क्या कहते हैं? सिस्मोग्राफी, सिस्मोहाइट, सिस्मोलॉजी या इनमें से कोई नहीं। तो भूकंप के अध्ययन को क्या कहा जाता है? ऑप्शन सी सही होगा, सिस्मोलॉजी। भूकंप के अध्ययन को सिस्मोलॉजी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड, भूकंप उत्पत्ति से पहले कौन सी गैस निकलती है? भूकंप उत्पत्ति से पहले कौन सी गैस निकलती है? तो यहाँ पे ऑप्शन बी सही होगा, रेडान गैस। कौन सी? रेडान गैस। भूकंप आने से पहले वायुमंडल में रेडान गैस पूरी तरह से फैल जाती है। ऑप्शन बी सही होगा। अगला क्वेश्चन है, अधिक तीव्रता वाली भूकंप को मापा जाता है सिस्मोग्राफी, माइक्रोपोली, प्लूटोनिक या इनमें से कोई नहीं। तो अधिक तीव्रता वाली भूकंप को किससे मापा जाता है? तो ऑप्शन बी सही होगा, मार्कोपोली से। ऑप्शन बी सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन है, विश्व के सर्वाधिक भूकंप किस पेटी में आते हैं? प्रशांत महासागरीय पेटी, मध्य अटलांटिक पेटी, हिंद अटलांटिक पेटी या इनमें से कोई नहीं। तो विश्व के सर्वाधिक भूकंप किस पेटी में आते हैं? तो ऑप्शन ए सही होगा, प्रशांत महासागरीय पेटी। ऑप्शन ए सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भूकंप का कारण होता है टेक्टोनिज्म, भूघर्षण, भू परिभ्रमण या इनमें से कोई नहीं। तो भूकंप का क्या कारण होगा? ऑप्शन ए सही होगा, टेक्टोनिज्म। क्या कारण होगा? टेक्टोनिज्म। और भी अधिक कारण होंगे, जैसे प्लेटोनिक घटनाएं, भूगर्भिक गैसों का फैलाव, विवर्तनिक आदि घटनाएं भूकंप के कारण का मूल उत्पन्न होती हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व में सर्वाधिक भूकंप आते हैं रूस, अमेरिका, जापान या चीन में। तो विश्व में सबसे ज़्यादा भूकंप कहाँ आते हैं? ऑप्शन सी सही होगा, जापान में। विश्व में सर्वाधिक भूकंप जापान में आते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक भूकंप किस क्षेत्र में आते हैं? पूर्वी घाट, पश्चिमी घाट, हिमालयी क्षेत्र या इनमें से कोई नहीं। तो भारत में सर्वाधिक भूकंप किस क्षेत्र में आते हैं? तो ऑप्शन सी सही होगा, हिमालयी क्षेत्र में। किस क्षेत्र में? हिमालयी क्षेत्र में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, भूकंप उत्पत्ति का सही कारण है प्लेट का असंतुलित होना, भूमि में दरार होना, नदियों पर बड़े-बड़े बांध होना या सभी। तो यहाँ पे ऑप्शन डी सही होगा। भूकंप उत्पत्ति का सही कारण क्या होगा? प्लेट का असंतुलित होना, ये इसी कारण भी भूकंप आते हैं। भूमि में दरारें होना, इस कारण से भी भूकंप की उत्पत्ति होती है। और नदियों पर बड़े-बड़े बांध बनाने से भी भूकंप की उत्पत्ति होती है। तो ऑप्शन डी सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भूकंप केंद्र के ठीक ऊपर, भूकंप केंद्र के ठीक ऊपर के बिंदु को क्या कहते हैं? मध्य केंद्र, मूल केंद्र, उत्केंद्र या अंतः केंद्र। तो भूकंप के ठीक ऊपर वाले बिंदु को क्या कहा जाएगा? तो यहाँ पे ऑप्शन सी सही होगा, उत्केंद्र। क्या कहेंगे? उत्केंद्र। भूकंप के ठीक ऊपर वाले केंद्र को क्या कहा जाता है? उत्केंद्र कहा जाता है। ऑप्शन डी सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भूकंप केंद्र के ठीक नीचे के बिंदु को क्या कहते हैं? विदर, अधिकेंद्र, हाइपो केंद्र या इनमें से कोई नहीं। तो भूकंप के ठीक नीचे बिंदु को क्या कहेंगे? ऑप्शन सी सही होगा। क्या कहेंगे? हाइपो केंद्र। भूकंप केंद्र, भूकंप केंद्र किसे कहेंगे? एपिसेंटर। इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? एपिसेंटर। इसको भूकंप केंद्र या अधिकेंद्र, इसका क्या नाम होगा? इसको कहेंगे भूकंप केंद्र या अधिकेंद्र, या इंग्लिश में इसको क्या बोला जाता है? एपिसेंटर। क्या कहेंगे? एपिसेंटर। इसके ठीक नीचे वाले बिंदु को क्या कहते हैं? भूकंप मूल, जिसको इंग्लिश में क्या कहा जाता है? फोकस। क्या कहते हैं? फोकस। नीचे वाले बिंदु को भूकंप मूल या फोकस या हाइपोसेंटर, इसके तीन नाम होंगे। या तो आपको बोलेगा भूकंप मूल, या इंग्लिश में क्या कहा जाता है? फोकस, या इसका दूसरा नाम होगा हाइपो केंद्र। जिस जगह में भूकंप का कंपन प्रारंभ होता है, जिस जगह से भूकंप का कंपन प्रारंभ होता है उसे क्या कहा जाता है? भूकंप मूल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? भूकंप मूल। और जहाँ पर भूकंपीय लहरों का अनुभव होता है, जहाँ पर भूकंपीय लहरों का अनुभव होता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं भूकंप केंद्र। क्या कहेंगे? भूकंप केंद्र कहा जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी सही होगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सी भूकंप में धरातलीय तरंगें आती हैं? कौन सी कौन सी भूकंप में धरातलीय तरंगें आती हैं? पी तरंगें, एस तरंगें, एल तरंगें या इनमें से कोई नहीं। कौन सी तरंगें होंगी? तो यहाँ पे ऑप्शन सी सही होगा। कौन सा? ऑप्शन सी सही होगा, एल तरंगें। एल तरंगें क्या होती हैं? ये पृथ्वी के केवल ऊपरी भाग को प्रभावित करती हैं। कौन सी? एल तरंगें। ये सबसे विनाशकारी तरंगें होती हैं। एल तरंगें जो हैं ये सबसे विनाशकारी तरंगें होंगी। इनका एक नाम होता है लॉन्ग पीरियड वेव। क्या होता है? लॉन्ग पीरियड वेव। सबसे लंबा मार्ग तय करने वाली तरंगें कौन सी होंगी? एल तरंगें। कौन सी? एल तरंगें। अगला क्वेश्चन है, भूगर्भ में भूगर्भ में जिस स्थान पर भूकंप तरंगों की उत्पत्ति होती है कहते हैं अधिकेंद्र, भूकंप केंद्र, मध्य केंद्र या इनमें से कोई नहीं। तो उसे क्या कहा जाता है? ऑप्शन बी सही होगा, भूकंप केंद्र, जिसको इंग्लिश में बोलेंगे फोकस। क्या कहा जाता है? फोकस। अगला क्वेश्चन है, तरल पदार्थ से होकर न गुजरने वाली भूकंप तरंगें कौन सी हैं? वो तरंगें जो तरल पदार्थ से होकर नहीं गुजरती हैं, न गुजरने वाली। पी तरंगें, एस तरंगें, एल तरंगें। तो पी तरंगों के बारे में, पी तरंगें कौन सी होंगी? ये तीनों में चलेंगी, ठोस, द्रव और गैस, ये तीनों पे भ्रमण गमन करती हैं। ये ध्वनि तरंगों की भांति चलती हैं। कौन? पी तरंगें जो हैं ये ध्वनि तरंगों की भांति गति करती हैं, ध्वनि तरंगों की, ये ध्वनि तरंगों के जैसे व्यवहार करती हैं। इसीलिए इन्हें क्या कहा जाता है? अनुदैर्ध्य तरंगें। क्या कहा जाता है इनको? है अनुदैर्ध्य तरंगें। इन्हीं को अनुदैर्ध्य तरंगें कहा जाता है। इनकी जो गति है वो सर्वाधिक, सबसे अधिक होती है। सबसे अधिक गति किसकी होती है? पी तरंग की। ये किसकी तरह गमन करती हैं? तो ध्वनि तरंगों की तरह गति करती हैं। इनको क्या कहा जाता है? इन्हें अनुदैर्ध्य तरंग भी कहा जाता है। अगला है एस तरंगें। एस तरंगें क्या होती हैं? ये सिर्फ ठोस माध्यम में चलती हैं। क्या? हाँ, ये सिर्फ ठोस माध्यम में और प्रकाश तरंगों की भांति गति करती हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? बी। एस तरंगें जो हैं ये तरल पदार्थ से ना से होकर ना गुजरने वाली भूकंप तरंगें हैं। ये सिर्फ कहाँ चलेंगी? ठोस। एस तरंगें सिर्फ ठोस माध्यम में गमन करती हैं। और एल तरंगें जो होती हैं ये पृथ्वी की सतह पर चलती हैं। कहाँ पे चलेंगी? पृथ्वी की सतह पर गमन करती हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन we सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भूकंप के समय किन तरंगों का उद्गम होता है? B S L, R B L, A B L, P S L. तो ऑप्शन डी सही होगा, पी तरंगें, एस तरंगें और एल तरंगें। ऑप्शन डी सही होगा। अगला क्वेश्चन है, रिएक्टर पैमाने का उपयोग होता है भूकंप की तीव्रता मापने में, अंतरिक्ष की गहराई मापने में, भवन की ऊंचाई मापने में या इनमें से कोई नहीं। तो रिएक्टर पैमाने का उपयोग कहाँ होता है? भूकंप की तीव्रता मापने में। ऑप्शन ए सही होगा। अगला क्वेश्चन है, समभूकंप रेखा का आकार होता है वृत्ताकार, नियमित, अनियमित या इनमें से कोई नहीं। तो समभूकंप रेखा का आकार कैसा होता है? ऑप्शन सी सही होगा, अनियमित। कैसा होता है? अनियमित। अगला क्वेश्चन है, सिस्मोग्राफ किसे मापने के लिए उपयोग किया जाता है? ज्वार भाटा, सागरीय तरंगों को, भूकंपीय तरंगों को या इनमें से कोई नहीं। तो सिस्मोग्राफ किसको मापने में प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन सी सही होगा, भूकंपीय तरंगों में। किसे मापने में? भूकंपीय तरंगों को मापने में सिस्मोग्राफ पैमाने का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, भूकंप किस प्रकार की आपदा है? वायुमंडलीय, जलीय, प्राकृतिक, महामारी। तो भूकंप कैसी होगी? प्राकृतिक आपदा होती है। अगला क्वेश्चन है, सुनामी की उत्पत्ति किसके द्वारा होती है? चक्रवातों से, ज्वार भाटा से, समुद्र के अंदर उत्पन्न होने वाले कंपन से या इनमें से कोई नहीं। तो सुनामी समुद्र के अंदर उत्पन्न होने वाले कंपनों से उत्पन्न होती है। ऑप्शन सी सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भूकंप का कारण है भूपृष्ठ में विक्षोभ, भूप्रपट्टी की परतों का समायोजन, शैल तंत्र का टूटना या शैल तंत्र का ऊपर उठना। तो भूकंप का कारण होगा ऑप्शन ए सही होगा, भूपृष्ठ में विक्षोभ। ऑप्शन ए सही होगा। तो कैसा लगा आज का सेशन कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।